om shanti. यह बाबा की सेवा के लिए नया चैनल चालू किया है। इस चैनल को सब्सक्राइब करें। om shanti.
om shanti. आज दिनांक 12 april 2022 बाबा ने महावाक्य में हम बच्चों को जो वरदान दिया, वरदान का मनन कर उसका स्वरूप बनेंगे। बाबा वरदान में बोले, माया और प्रकृति की हलचल से सदा सेफ रहने वाले दिलाराम के दिल तख्त नसीन भव। आज दिलाराम बाप हम बच्चों को दिल तख्त नसीन भव का वरदान दे रहे हैं। वरदान में दिलाराम बाप कह रहे हैं, माया और प्रकृति की हलचल से सदा सेफ रहने वाले दिलाराम के दिल तख्त नसीन भव। डिटेल में बाबा बोले, सदा सेफ रहने का स्थान दिलाराम बाप का दिल तख्त है। सदा इसी स्मृति में रहो कि हमारा ही यह श्रेष्ठ भाग्य है। जो भगवान के दिल तख्त नसीन बन गए, जो परमात्मा दिल में समाया हुआ अथवा दिल तख्त नसीन है, वह सदा सेफ है। अर्थात आज बाबा हम बच्चों को दिल तख्त नसीन बनकर माया से सेफ रहने की युक्ति बता रहे हैं। बाबा कह रहे हैं कि खुद को सदा यह स्मृति दिलाते रहो कि हम ही वे श्रेष्ठ भाग्यवान आत्माएं हैं जिन्हें स्वयं भगवान ने अपने दिल तख्त पर बिठाया, और जो बच्चे भगवान के दिल तख्त पर बैठे हुए हैं, अर्थात सदा भगवान की जिन्हें मदद प्राप्त होती है, वे कभी भी किसी भी परिस्थिति में माया की किसी भी हलचल में नहीं आ सकते, क्योंकि उन्हें सदा यह स्मृति होगी कि स्वयं सर्वशक्तिमान पिता परमात्मा हम निराकार आत्माओं का पिता है और हम आत्माओं को उस पिता ने यह श्रेष्ठ भाग्य प्राप्त किया है कि हम दिलाराम बाप के दिल तख्त नसीन बने हुए बच्चे हैं, भगवान के मददगार बने हैं। भगवान का जो परिवर्तन का कार्य चल रहा है, अर्थात सतयुगी स्थापना के कार्य में हम बच्चे मददगार हैं। तो बाबा हमें अपने दिल तख्त पर बिठाते हैं। सदा एक बाप की याद में रहने के कारण हम सदा बाप का साथ और सहयोग अनुभव करते हैं। तो बाबा आगे बोले, माया व प्रकृति के तूफान उसे हिला भी नहीं सकते।
ऐसे अचल रहने वालों का यादगार अचल घर है, चंचल घर नहीं। इसलिए स्मृति रहे कि हम अनेक बार अचल बने हैं और अभी भी अचल हैं। अचल अर्थात हिलाने वाली परिस्थितियों में भी ना हिलने वाला, डुलाने वाली परिस्थिति में भी ना डोलने वाला। तो ऐसा अचल अडोल भाग्य हम बच्चों को प्राप्त हुआ कि हम बच्चों पर कैसे भी माया के तूफान आए, कैसी भी प्रकृति की आपदा आए, कैसी भी व्याधि आए, चाहे किसी आत्मा का कैसा भी व्यवहार हमारे साथ हो, पर हम ऐसी स्व स्थिति में स्थित हो जाते हैं, ऐसे निश्चय बुद्धि बन जाते हैं कि हम पर किसी भी परिस्थिति का प्रभाव नहीं पड़ता। हम हर परिस्थिति को नथिंग न्यू के आधार पर स्मृति में रख अचल अडोल रहकर हर परिस्थिति को पार करते हैं, हर कार्य में सफलता प्राप्त करते हैं। इसीलिए बाबा हमें अपने दिल तख्त पर बैठाते हैं। स्लोगन में बाबा बोले, ज्ञान स्वरूप प्रेम स्वरूप बनना ही शिक्षाओं को स्वरूप में लाना है। ज्ञान स्वरूप प्रेम स्वरूप बनना ही शिक्षाओं को स्वरूप में लाना है। अर्थात बाबा हमें जो ज्ञान प्रदान करते हैं, जो प्रेम का सागर पिता से हमें प्रेम प्राप्त होता है, हम उसे प्राप्त कर ऐसे भरपूर संतुष्ट संपन्न बन जाते हैं कि हमारे चेहरे द्वारा, बोल द्वारा, चाल चलन द्वारा ज्ञान की प्रत्यक्षता होती है, प्रेम की प्रत्यक्षता होती है। क्योंकि आज अनेक आत्माएं स्वार्थवश एक दूसरे से प्रेम करती हैं, पर हमारा पिता निराकार परमात्मा इस धरा पर आता है निस्वार्थ प्रेम को आधार बनाकर। क्योंकि हम बच्चे तिरसठ जन्मों से पुकारते हैं कि हे दुख हरता सुख करता आओ, तो वही पिता परमात्मा हमारी ग्लानियों को भूलकर, हमारे अपकारों को भूलकर हमसे निस्वार्थ प्रेम करते हैं और हमें ज्ञान का तीसरा नेत्र प्रदान करते हैं, जिसके आधार पर हम विश्व परिवर्तन के निमित्त बनते हैं। तो बाबा कहते, ज्ञान स्वरूप प्रेम स्वरूप बनो तो शिक्षा का स्वरूप दिखाई देगा। आज बाबा ने महावाक्य में हम बच्चों को जो मुख्य सार सुनाया, सार का मनन करेंगे। बाबा बोले, मीठे बच्चे, तुम दुख हरता सुख करता बाप के बच्चे हो। तुम्हें मनसा वाचा कर्मणा किसी को भी दुख नहीं देना है, सबको सुख दो।
मीठे बच्चे, तुम दुख हरता सुख करता बाप के बच्चे हो, तुम्हें मनसा वाचा कर्मणा किसी को भी दुख नहीं देना है, सबको सुख दो। प्रश्न किया बाबा ने, तुम बच्चे मनुष्य से देवता बनते हो, इसलिए तुम्हारी मुख्य धारणा कौन सी होनी चाहिए? तुम बच्चे मनुष्य से देवता बनते हो, इसलिए तुम्हारी धारणा कौन सी होनी चाहिए? उत्तर में बाबा बोले, तुम्हारे मुख से जो भी बोल निकले वह एक एक बोल मनुष्यों को हीरे जैसा बना दे। तुम्हें बहुत मीठा बनना है, सबको सुख देना है, किसी को भी दुख देने का ख्याल ना आए। तुम अभी ऐसी सतयुगी स्वर्ग की दुनिया में जाते हो जहां सदा सुख ही सुख है, दुख का नाम निशान नहीं। तो तुम्हें बाप की श्रीमत मिली है बच्चे, बाप समान दुख हरता सुख करता बनो। तुम्हारा धंधा ही है सबके दुख हर कर सुख देना, अर्थात दुख की दुनिया से मुक्त कर सुख की दुनिया में ले जाना, यही बाबा ने हमें धंधा दिया है। गीत सुनाया बाबा ने, इस पाप की दुनिया से पार ले चल हमें। आज बाबा ने धारणा में मुख्य बात बोली, पहला, मैं आत्मा इस शरीर रूपी पुतले को नचा रही हूं, मैं इससे अलग हूं। ऐसा अभ्यास करते करते देही अभिमानी बनना है। मैं आत्मा इस शरीर रूपी पुतले को नचा रही हूं, मैं इससे अलग हूं, ऐसा अभ्यास करते रहते देही अभिमानी बनना है। दूसरा पॉइंट बाबा बोले, मुरली कभी भी मिस नहीं करनी है, रेगुलर बनना है, पढ़ाई में बहुत बहुत एक्यूरेट रहना है। मुरली कभी भी मिस नहीं करनी है, रेगुलर बनना है, पढ़ाई में बहुत बहुत एक्यूरेट रहना है। तो ये थे बाबा के महावाक्य। अच्छा, om shanti.